बहुत बहुत स्वागत है आप सभी साथियों का एक बार फिर से आपके अपने पसंदीदा प्रोग्राम bpsc current update के इस नए एपिसोड में। जैसा कि आप सभी को पता है कि हम अपने एपिसोड में बीते हफ्ते जो भी खबरें सुर्खियों में रही होती हैं उनके आधार पर प्रश्नों को फ्रेम करके इस एपिसोड में प्रस्तुत होते हैं, जिससे कि जो आगामी परीक्षा है उसमें समसामयिकी से जोड़ करके जो भी प्रश्न पूछे जाएंगे वो आप सभी बखूबी हल कर सके। तो आइए एपिसोड की शुरुआत करते हैं, लेकिन एपिसोड की शुरुआत करने से पहले एक सूचना आप सभी के साथ साझा करनी है। वो सूचना क्या है तो उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो सूचना ये है कि दृष्टि संस्थान की ओर से जो भी दृष्टि संस्थान की अन्य शाखाएं हैं, साथ ही साथ जो मुख्य शाखा है वहां पर हिंदी माध्यम में ऑफलाइन मोड में फाउंडेशन बैच की शुरुआत कर दी गई है कुछ ब्रांचों पे, और कहीं पर शुरुआत होनी बाकी है। तो ये फाउंडेशन बैच जो होगा इसके अंतर्गत प्रीलिम्स और मेंस के अंतर्गत जो भी पाठ्यक्रम है उसको विस्तार से दृष्टि संस्थान के अनुभवी शिक्षकों के द्वारा कवर किया जाएगा। तो आइए देखते हैं किस शाखा पर कब से कक्षाएं शुरू हो गई हैं या कब से शुरू होंगी, और इसमें आप लोग प्रवेश लेकर के दृष्टि संस्थान के साथ जुड़ करके अपनी तैयारी को और भी बेहतर तरीके से आगे बढ़ा सकते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें दिल्ली की जो मुखर्जी नगर शाखा है, यहाँ पर कक्षाएं 29 दिसंबर से शुरू होंगी। वहीं करोल बाग शाखा की बात करें तो यहाँ से कक्षाएं 21 दिसंबर को शुरू कर दी गई हैं। वहीं बात करें प्रयागराज शाखा से तो 27 दिसंबर से यहाँ पर कक्षाएं शुरू हो रही हैं। वहीं जयपुर शाखा में 18 दिसंबर से कक्षाएं शुरू हो गई हैं और लखनऊ शाखा की बात करें तो 27 दिसंबर को यहाँ पर कक्षाएं शुरू हो रही हैं। तो ये अन्य शाखाओं पर कहां पर कब से कक्षाएं शुरू हुई हैं और कब से हो रही हैं, तो यहाँ पर आप चाहें जिस शाखा में प्रवेश लेना चाहते हैं तो यहाँ पर संपर्क सूत्र दिया हुआ है, तो यहाँ पर कॉल करके प्रवेश से संबंधित सूचनाएं प्राप्त कर सकते हैं, या कोई अन्य जानकारी आप चाहते हैं तो कॉल करके वो जानकारी भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं एपिसोड की और देखते हैं कि पहला सवाल आप सभी के लिए क्या फ्रेम किया गया है। तो सवाल है, हाल ही में 18वें भोजपुरी फिल्म अवार्ड्स 2023 में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के अवार्ड से सम्मानित किया गया है? विकल्प है आम्रपाली दुबे, मोनालिसा, रानी चटर्जी या फिर शुभी शर्मा। तो 18वें भोजपुरी फिल्म अवार्ड्स 2023 की बात करें तो इसमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए आम्रपाली दुबे को सम्मानित किया गया है, इन्हें चुना गया है। तो इसके अंतर्गत और भी कई अवार्ड्स दिए गए। तो सर्वश्रेष्ठ अगर हम बात करें अभिनेता के लिए तो अरविंद अकेला उर्फ कल्लू को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो वहीं अभिनेत्री आम्रपाली दुबे को सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के अंतर्गत इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इसके साथ ही प्रमोद शास्त्री सर्वश्रेष्ठ निर्देशक और रंजन सिन्हा सर्वश्रेष्ठ पीआरओ भी बने हैं। तो ये इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें रही। बात करें कि भोजपुरी अवार्ड्स की, तो इसे वर्ष 2005 में शुरू किया गया था, यानी कि भोजपुरी फिल्म अवार्ड की शुरुआत कब से हुई? 2005 से शुरू हुई। ये अभिनेत्री आम्रपाली दुबे जी का चित्र है। तो प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प ए, यानी कि आम्रपाली दुबे। अगला प्रश्न है, हाल ही में Bihar dairy and cattle expo 2023 का उद्घाटन कहां पर किया गया? विकल्प है जहानाबाद, वैशाली, पटना या फिर सीतामढ़ी। तो अभी हाल ही में Bihar dairy and cattle expo 2023 का उद्घाटन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के द्वारा पटना में किया गया है। इसके अंतर्गत बात करें तो इन्होंने पशु पोषण ऐप भी लॉन्च किया है। कहां पर किया? बिहार पशु विज्ञान विश्वविद्यालय में पशु पोषण ऐप भी मुख्यमंत्री महोदय के द्वारा लॉन्च किया गया है। इसके अंतर्गत बात करें तो यह तीन दिवसीय बिहार डेयरी एक्सपो था। इसमें दो सौ उनतालीस दशमलव नौ छह करोड़ रुपए की लागत से स्थापित कॉम्फेड पटना के पांच डेयरी संयंत्रों, जिसमें बहत्तर दशमलव सात छह करोड़ रुपए की लागत से कॉम्फेड स्थापित किया गया है। इसके अलावा पटना के अन्य उपस्करों का उद्घाटन भी मुख्यमंत्री महोदय जी के द्वारा किया गया है। तो कहां पर किया गया? पटना में किया गया। चलिए आगे देखते हैं। सवाल फ्रेम किया गया है, मैथिली भाषा के किस रचनाकार को वर्ष 2023 का हिंदी साहित्य अकादमी पुरस्कार देने की घोषणा की गई है? विकल्प है मृदुला सिन्हा, ताबिश खैर, बासुकीनाथ झा या फिर कमलकांत झा। तो यहां पर अभी हाल ही में साहित्य अकादमी पुरस्कार की घोषणा की गई है वर्ष 2023 के लिए। इसके अंतर्गत मैथिली भाषा की बात करें तो मैथिली भाषा के रचनाकार बासुकीनाथ झा को इस अवार्ड से सम्मानित किए जाने की घोषणा की गई है। उनका अगर जो हम बात करें किसके लिए यह अवार्ड दिया गया है, तो उनका एक निबंध संग्रह है बोध संकेतन के नाम से, और इसी निबंध संग्रह के लिए इन्हें इस अवार्ड के लिए चुना गया है। ये बिहार के समस्तीपुर जिले के निवासी है। इसके अलावा बासुकीनाथ झा मैथिली भाषा में विद्यापति काव्यलोचन, शास्त्रीय समालोचन, अनुशीलन अवबोध, समालोचनात्मक शोध व निबंध संग्रह, परिवाह, आधुनिक समालोचनात्मक निबंध संग्रह, बोध संकेतन, विभिन्न लेखकों द्वारा लिखी गई पुस्तक की भूमिका संग्रह, वास्तुवाची संकेतन, मैथिली साहित्य रूपरेखा, उपन्यास और सामाजिक चेतना सहित अनेक किताबें लिख चुके हैं। तो ये इनकी महत्वपूर्ण उपलब्धियां हैं। हालांकि आप चाहें तो इसे देख सकते हैं, क्योंकि हो सकता है कि बोध संकेतन का नाम न देकर के किसी अन्य रचना का, किसी अन्य उपन्यास का नाम देकर के भी पूछा जा सकता है कि यह किसके द्वारा लिखी गई है या किसके द्वारा इस उपन्यास को लिखा गया, इस तरह का सवाल पूछा जा सकता है। तो आप इन्हें भी थोड़ा ध्यान में जरूर रखिएगा।
तो ये इनका चित्र है। तो प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प सी, यानी कि बासुकी नाथ झा। किसके लिए दिया गया? बोध संकेतन, जो कि एक निबंध संग्रह है। चलिए एपिसोड को आगे बढ़ाते हैं। प्रश्न बनाया गया है, निम्नलिखित में से किस जिले के डेढ़ करोड़ घरों में निःशुल्क इंटरनेट कनेक्शन दिए जाने का फैसला लिया गया है? विकल्प है सारण, मुंगेर, नालंदा या फिर पूर्णिया। तो दरअसल अभी हाल ही में भारत नेट उद्यमी योजना के अंतर्गत ऑप्टिकल फाइबर के माध्यम से सारण के प्रत्येक गांव के प्रत्येक घर में इंटरनेट कनेक्शन निःशुल्क दिए जाने की घोषणा की गई है। तो प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प ए हो जाएगा, यानी कि सारण। इसके अंतर्गत अगर देखें तो एक गुलाबी रंग के फॉर्म के माध्यम से लोगों को इंटरनेट का निःशुल्क कनेक्शन दिया जा रहा है। इसमें नौ सौ निन्यानवे रुपए का छह माह का प्लान भी दिया जा रहा है। यहाँ पर ये देखिए कि दो चीजें हैं, एक तो कनेक्शन निःशुल्क दिया जा रहा है, दूसरा जो है यहाँ पर नौ सौ निन्यानवे रुपए का छह माह का प्लान है। तो यहाँ पर आप ध्यान रखिए कि इंटरनेट का कनेक्शन निःशुल्क दिया जा रहा है, लेकिन इंटरनेट के लिए जो आप उपयोग करेंगे तो वहां पर कुछ प्लान भी इस उद्यमी योजना के अंतर्गत बताए जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं। तो किस योजना के अंतर्गत? भारत नेट उद्यमी योजना के तहत ऑप्टिकल फाइबर गेटवे से बिहार के सारण जिले का हर गांव और हर घर में ब्रॉडबैंड कनेक्शन लगाया जाएगा और इसकी शुरुआत कर दी गई है, जिसे मार्च 2024 तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। तो प्रश्न का सही उत्तर विकल्प ए यानी कि सारण हो जाएगा। अगला सवाल है, Mongol rally poles of the inconvenience 2023 में भाग लेने वाली भारत की पहली महिला टीम में निम्नलिखित में से कौन शामिल हैं? अनुभा वर्मा, वैशाली शर्मा, रोनिका ठाकुर या फिर मोहिनी सिंह मोहिनी सिंह। तो Mongol rally poles of inconvenience 2023 की बात करें तो यह विश्व के सबसे कठिन रैलियों में से एक मानी जाती है। इसमें जो है भारतीय महिला की जो पहली टीम है उसमें अनुभा वर्मा और साथ में मनीषा मिश्रा भी शामिल हैं। तो यहाँ पर मनीषा मिश्रा का नाम नहीं है, यहाँ पर सिर्फ अनुभा वर्मा का नाम दिया है। तो प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा अनुभा वर्मा हो जाएगा। तो बिहार की अनुभा वर्मा और मनीषा मिश्रा ने देश की उस पहली महिला टीम का हिस्सा बन गई है जो कि मंगोल रैली में शामिल हुई। इसे दुनिया की सबसे साहसिक रैली मानी जाती है। इस रैली की बात करें तो इसमें अनुभा वर्मा और मनीषा वर्मा ने अपनी एक और साथी पूजा शर्मा जो कि ब्रिटेन की निवासी हैं उनका भी सहयोग लिया था। इस रैली के अंतर्गत दो महीने में 33 देशों में इकतीस हजार किलोमीटर की दुर्गम यात्रा इनके द्वारा पूरी की गई है। तो यहाँ पर आप देखिए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा अनुभा वर्मा। इसके अलावा मनीषा मिश्रा भी इसमें शामिल है। साथ ही साथ इन दोनों ने अपनी ब्रिटेन निवासी एक साथी का भी इसमें सहयोग लिया जिनका नाम है पूजा शर्मा।
ये तीन नाम आप ध्यान रखिएगा। चलिए अगले सवाल पर बात करते हैं। प्रश्न है, हाल ही में निम्नलिखित में से किसने नेशनल हॉर्स राइडिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतकर बिहार का नाम रोशन किया है? विकल्प है सोनम यादव, मोहित मिश्रा, सीमा प्रसाद या फिर अंकित यादव। तो दरअसल अभी हाल ही में नेशनल हॉर्स राइडिंग चैंपियनशिप प्रतियोगिता का आयोजन बेंगलुरु में किया गया, जिसमें बिहार के गया जिले के निवासी अंकित यादव ने गोल्ड मेडल यानी कि स्वर्ण पदक जीत करके बिहार का नाम रोशन किया है। तो प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा अंकित यादव। इस प्रतियोगिता का आयोजन कहां पर किया गया था? बेंगलुरु में इस प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था। गोल्ड मेडल किसने जीता है? अंकित यादव। ये कहाँ के रहने वाले हैं? बिहार के गया जिले के रहने वाले हैं। यहाँ तक का सफर काफी कठिनाईपूर्ण रहा, काफी संघर्ष भरा रहा। अगर इनकी बात करें तो बचपन से ही अंकित को घुड़सवारी का शौक था, लेकिन गया तथा आसपास के जिलों में कोई प्रशिक्षण से संबंधित संस्थान नहीं होने के कारण छोटी सी उम्र में ही इन्हें रांची जाना पड़ा और वहीं जाकर के इन्होंने अपनी पढ़ाई लिखाई, शिक्षा दीक्षा पूरी की और घुड़सवारी भी सीख रहे थे, जिसका रिजल्ट अब आपके सामने है कि इस प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल जीत करके इन्होंने पूरे राज्य का नाम रोशन किया है। चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। प्रश्न है, करमचट बांध किस नदी पर निर्मित है? दुर्गावती नदी, गंगा नदी, कोसी नदी या फिर गंडक नदी। तो करमचट बांध जो है दुर्गावती नदी पर स्थित है। प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा विकल्प ए। और ये कहां पर स्थित है? ये बिहार के रोहतास जिले में स्थित है और वहां पर पसंदीदा पर्यटन स्थान में स्थानों में से एक माना जाता है। और वर्ष उन्नीस सौ छियासठ में जो यहाँ पर एक भयंकर अकाल आया था और उसके वजह से जो आसपास के क्षेत्र थे जहां पर सिंचाई की कोई सुविधा नहीं थी, यानी कि जो असंचित क्षेत्र थे उन क्षेत्रों में सिंचाई की सुलभता या जल पहुंचाने के लिए, उन्हें सिंचित बनाने के लिए दुर्गावती जलाशय परियोजना की परिकल्पना की गई थी। तो ये कहां पर है? करमचट बांध रोहतास जिले में है। किस नदी पर है? दुर्गावती नदी पर है, जो कि सासाराम से लगभग 35 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। ये आप चित्र भी देख सकते हैं। तो प्रश्न का सही उत्तर विकल्प ए यानी कि दुर्गावती नदी। अगला प्रश्न है, पादरी की हवेली कहाँ स्थित है? यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले आपको एक चीज बता दें कि चूंकि हमारे प्रोग्राम का नाम करंट अफेयर्स है, यानी कि ऐसी खबरें जो हाल फिलहाल में चर्चा में रहती हैं उन्हीं के आधार पर सवालों को फ्रेम किया जाता है। तो इस तरह के प्रश्न आपको ऐसे लग रहे होंगे कि कन्वेंशनल है, पारंपरिक है, ये करंट अफेयर से जुड़े नहीं है, तो आप इसकी भूल ना करें, क्योंकि ये जो सवाल फ्रेम किए जाते हैं तो बिहार सरकार के अंतर्गत जो विभिन्न मंत्रालय हैं उन पर इनसे संबंधित कोई ना कोई सूचना आई होती है या इनके बारे में कोई ना कोई अपडेशन किया जाता है, इसीलिए इस तरह के सवाल भी फ्रेम किए जाते हैं, जिससे कि जो कि बिहार सरकार है उसके अंतर्गत जो आने वाले विभिन्न मंत्रालय हैं वहां पर कोई अपडेशन होता है तो हम उसको ना छोड़ें, यानी कि प्रश्न जो है आगामी परीक्षा में इससे भी जोड़ करके बनाया जा सकता है। इस तरह से इस प्रश्नों को हम अपने एपिसोड में शामिल करते हैं। चलिए देखते हैं कि विकल्प क्या है, रोहतास, भागलपुर, पटना या फिर जमुई। तो पादरी की हवेली की बात करें तो इसे सेंट मेरी चर्च के नाम से भी जाना जाता है। ये पटना में स्थित है। तो प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा पटना। तो इसका कुछ चित्र अगर आप देखें तो इस तरह से देखा जा देख सकते हैं। इसकी अगर हम बात करें, वास्तुकला बहुत ही शानदार और अपने आप में बहुत ही जटिलता लिए हुए है। इस चर्च को पहली बार वर्ष 1713 में बनाया गया था, लेकिन जो आज हम ये डिजाइन देखते हैं, जो ये चित्र देख रहे हैं जिसमें इसकी डिजाइन आप देख सकते हैं, इसे वर्ष 1772 में वेनिस के वास्तुकार तिरेटो द्वारा डिजाइन किया गया था। तो ये भी ध्यान रखिए कि इस वास्तुकार के द्वारा इसके डिजाइन को बनाया गया था, तो वो है वेनिस का तिरेटो। कब किया था? 1772 में। तो कहाँ स्थित है ये? पटना में स्थित है। तो प्रश्न का सही जवाब विकल्प सी यानी कि पटना हो जाएगा। अगला सवाल है, मुंडेश्वरी मंदिर स्थित है कहां पर? पूर्वी चंपारण, जमुई, कैमूर या समस्तीपुर। इसको थोड़ा ठीक कर लीजिएगा, सही से लिखा नहीं है। तो मुंडेश्वरी मंदिर की अगर हम बात करें तो ये कैमूर जिले में पवरा पहाड़ी के शिखर पर स्थित है, जिसकी ऊंचाई तकरीबन 600 फीट है। तो प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा विकल्प सी यानी कि कैमूर। कैमूर में कहां पर स्थित है? पवरा पहाड़ी के शिखर पर, जिसकी ऊंचाई लगभग 600 फीट है। इस मंदिर की जो नक्काशी है और मूर्ति है ये उत्तर गुप्तकालीन है और यह एक अष्टकोणीय मंदिर है, ये भी ध्यान रखिएगा। और ये किस चीज के लिए फेमस है? सबसे पहले तो ये जो मंदिर है ये माता मुंडेश्वरी जी को समर्पित है, लेकिन यहाँ पर अगर देखें तो इसका एक अनूठा सात्विक बलि अनुष्ठान है जो कि यहाँ की प्रथा है, जिसके लिए यह मंदिर जाना जाता है। सात्विक बलि अनुष्ठान के लिए भी यह मंदिर बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है। तो इसकी जो बनावट है या जो यहाँ पर मूर्तियां हैं, जो नक्काशी है, वो उत्तर गुप्तकालीन है। अष्टकोणीय मंदिर है। कहाँ पर है? बिहार के कैमूर जिले में स्थित है। किस पहाड़ी पर है? पवरा पहाड़ी के शिखर पर स्थित है। बस इतना ही आपको जानना है। तो प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा? विकल्प सी यानी कि कैमूर। अगला प्रश्न है, सभ्यता द्वार कहाँ स्थित है? पटना, पूर्वी चंपारण, नालंदा या फिर मुजफ्फरपुर। तो सभ्यता द्वार की अगर हम बात करें तो ये पटना में स्थित है। जिस तरह से नई दिल्ली में इंडिया गेट, फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजा, वहीं मुंबई में गेटवे ऑफ इंडिया है, तो उसी श्रृंखला में पटना में स्थित सभ्यता द्वार भी एक ऐतिहासिक स्मारक है। और ऐतिहासिक स्मारक होने के साथ साथ यह एक विजय स्मारक के रूप में भी जाना जाता है। ये इन्हीं द्वारों के श्रृंखला में भी शामिल किया गया है। तो पाटलिपुत्र के गौरवशाली इतिहास का प्रतीक माना जाता है यह सभ्यता द्वार, और ये जिस शैली में निर्मित है वो काफी अद्भुत है। इसके अलावा यहाँ पर चार महापुरुषों के आदेश या उनके वक्तव्य, उनके संदेश को यहाँ पर लिखा गया है, अंकित किया गया है। वो कौन कौन से हैं? भगवान बुद्ध, भगवान महावीर, सम्राट अशोक और मेगस्थनीज। इन चारों महापुरुषों के संदेश यहाँ पर अंकित किए गए हैं। तो ये देखिए कुछ इस तरह से ये दिखता है, देखने में काफी अद्भुत है। जो दिल्ली का इंडिया गेट है बिल्कुल उसी की तरह से दिखता है, हालांकि विभिन्नताएं तो जाहिर ही है। तो ये रहा आज के एपिसोड का अंतिम सवाल और इस अंतिम सवाल के साथ आज के एपिसोड को हम यहीं पर विराम देते हैं। मिलते हैं अगले एपिसोड में कुछ नए प्रश्नों के साथ, कुछ नए तथ्यों और सूचनाओं के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद।